हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज मैं कुछ ऐसी चीजें सिखाने वाला हूं आपको जो आपको पता तो है या नहीं भी पता है, बट पता होने के बावजूद भी बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर नहीं पता कि कैसे उस चीज को क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो उस चीज को किस तरीके से यूज करते हैं और कैसे हम यहाँ पर उस चीज के बेसिस पे entry, exit, intraday as well as future option जो भी आप करना चाहे आप वहां पर कर सकते हैं। तो वो उस चीज का नाम क्या है? उस चीज का नाम है हैमर। मैं आपको क्या सिखाने वाला हूँ? हैमर सिखाने वाला हूँ कि हैमर, देखिए बहुत सारे लोगों को पता होगी कि हैमर क्या होता है, वो यहाँ पर जा भी सकते हैं, ठीक है, वो यहाँ पर कहेंगे हमें पता है हैमर क्या बता रहे हैं हैमर, बट बहुत सारी ऐसी चीजें हैमर में हो, पत, लोगों को पता नहीं रहती। वो जानते हैं कि किस तरीके से यूज होता है, कहाँ बनता है, कैसे बनता है, बट स्टिल उन्हें बहुत सारी चीजें नहीं पता होगी इस हैमर के बारे में। और जब भी इस तरीके के रिजल्ट मैंने देखे हैं तो याद रखिए इस तरीके के रिजल्ट में अच्छा पैसा यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आया है, बनता हुआ नजर आया है। नो डाउट यहाँ पर पैसा ऐसा नहीं है कि ये फेल नहीं हुआ, नाइन्टी में से अगर हंड्रेड में से बात करूं टेन परसेंट कभी-कभी फेल भी हो जाता है, क्योंकि मार्केट में नथिंग इज परमानेंट। बट आपको मैं बात करूं तो ये चीजें मोस्टली टाइम चलती ही चलती है। तो हैमर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हैमर बनता कैसे है, बनता कब है, क्यों बनता है और क्या हो इसमें होता है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, जो ये चीज होती है ना, ये जो लाइन निकली हुई है इसे हम कहते हैं शेडो, और जो ये जो पार्ट है हरा हरा, ओके, इसे क्या कहते हैं हम, इसे कहते हैं बॉडी। ओके, तो ये है शेडो, ये है बॉडी। अगर जो भी चीज अगर हैमर शेडो और बॉडी यहाँ पर लिखी मिले तो समझ जाना कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर जब हैमर बनेगा तो किस तरीके से बनेगा। सबसे पहले देखिए ये पॉइंट है, यहाँ पर पॉज कर लीजिएगा, इन पॉइंट्स को लिख लीजिएगा ताकि ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको यहाँ समझ में आए। लॉन्ग लोअर, लोअर शेडो बनेगी, एक तो लंबी यहाँ पर क्या बनेगी, शेडो बनती हुई नजर आएगी। वेरी स्मॉल बॉडी, और इसकी जो बॉडी होगी ना वो क्या होगी, छोटी होती हुई नजर आएगी। तो बॉडी छोटी और जो इसकी शेडो है वो लंबी होगी। तो इस तरीके से हैमर होता है, राइट। तो हैमर का अगर मैं आपको दिखाऊं हैमर, तो आपको हैमर पता चलेगा किस तरीके से होता है। देखिए हाँ, इमेजेस पे जाते हैं तो देखिए इसी तरीके से होता है। ये बॉडी है, ये आ, क्या है, ये शेडो है, तो इसी तरीके का यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो इसलिए इसे क्या नाम देते हैं, हैमर। इसके अलावा shadow at least minimum three times of the body. तो यहाँ पर जो बॉडी है ना वो शेडो की क्या होनी चाहिए, लगभग यहाँ पर वन थर्ड पार्ट होना चाहिए। ओके, ये अगर ये सौ, यहाँ पर ये पिछहत्तर परसेंट है पूरा लेंथ, तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट की इसकी लेंथ कम से कम होनी चाहिए। तो तब हम क्या मानते हैं, तब हम मानते हैं कि ये क्या है, ये हमारा हैमर है। इसके अलावा एनी कलर, देखिए बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ग्रीन बन गया, ओके यहाँ पर खरीदेंगे, रेड बन गया तो हम बेच देंगे, तो ऐसा नहीं होता। ये चाहे रेड हो ओके, यहाँ पर ग्रीन दिख रहा है, अगर ये रेड भी होता ना तो भी ये केवल हैमर रहता, आपको कलर से कोई मैटर नहीं करता, लाल बने या हरा बने। ओपन एंड हाई सेम, तो यहाँ पर ओपन एंड हाई सेम रहता है तो बेस्ट रहता है, अदरवाइज इस पॉइंट को आप छोड़ दीजिए ओपन हाई वाले को। इस, जिस दिन भी ये हैमर बने और उस दिन वॉल्यूम अच्छे खासे आ जाए ना, तो जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसके बाद चीजें ना भागती हुई नजर आती है। तो इस चीज को भी क्या याद रखना, इस चीज को याद रखिएगा कि वॉल्यूम, जैसे यहाँ पर वॉल्यूम बन रहे हैं मान के चलिए पांच हजार, यहाँ बन रहे दस हजार, यहाँ बन रहे बीस हजार, पच्चीस हजार, और एक साथ ही यहाँ पर वॉल्यूम आ जाए दो लाख तीन लाख, तो यहाँ पर समझिएगा volume. If creates on a big low best, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि एक डाउन ट्रेंड चालू होगा। ओके, मार्केट गिरती हुई नजर आएगी। ओके, और जब मार्केट गिरती हुई नजर आए और उस बेसिस पे यहाँ पर हैमर बन जाए तो समझ लीजिएगा कि मार्केट क्या होने वाली है, ऊपर जाने वाली है, अप ट्रेंड शुरू होने वाला है। और इस कैंडल को हम एक बुलिश कैंडल भी कहते हैं, इस चीज को याद रखिएगा। तो ये बुलिश रिवर्सल PATTERN है। ओके, तो यहाँ पर जब भी इस तरीके से डाउन ट्रेंड चालू हो, हैमर बन जाए, किसी भी कलर का हो, हैमर मैंने बता दिया है किस का, क्या लेंथ होती है, क्या होता है। ओके, और जब गिरने के बाद यहाँ पर एक हैमर बन रहा है तो याद रखिए चीजें ऊपर जाती हुई नजर आएगी। ग्रेट बाई चांस, तो यहाँ पर क्या बन जाता है, बाई चांस बन जाता है। अब लोग क्या करते हैं, हैमर बन गया, हैमर बनते ही साथ दूसरे दिन क्या होते हैं, एंट्री कर लेते हैं। एंट्री करने के बाद क्या होता है, एंट्री करने के बाद अगले दिन कैंडल क्या बनती है, यहाँ पर बन जाती है या फिर नीचे और बन जाती है। वो, वो कहते हैं नितेश भाई ने INVESTFOREVER ने पढ़ाया था कि हैमर बन जाए हमें एंट्री लेनी है, ऊपर चला गया। ऐसा नहीं होता। ओके, जब भी हैमर बने, हैमर बनने के बाद क्या हो, last line buy on break high, तो इसका जब तक हाई ना टूटे आपको क्या नहीं करना, आपको एंट्री लेनी नहीं है। ओके, अगर हैमर बन जाता है, यहाँ पर कैंडल बनती है, एंट्री नहीं लेनी, बट जैसे ही इसका हाई टूट जाता है आप एंट्री लेंगे, और एंट्री लेने के बाद स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे, क्योंकि जब भी हम ऐसे बेसिस पे एंट्री ले रहे हैं तो स्टॉप लॉस हमेशा याद रखिएगा, इसका जो लो है ना उस पे और मोस्टली एक आध रुपए और छोड़ दीजिए, ठीक है, क्योंकि क्या जो चीज हम यहाँ पर सीख रहे हैं वो चीज दूसरों लोगों को ही पता है, तो वो क्या कराते हैं एक दो रुपए और नीचे ले आते हैं, ठीक है, यहाँ तक ले आते हैं, आपका स्टॉप लॉस हिट करा देते हैं। बट अगर आपका एक आध रुपए यहाँ पर नीचे रहेगा स्टॉप लॉस, तो क्या होगा कि अगर वो यहाँ तक आते भी है तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस से बच जाएंगे, और जब चीजें फिर ऊपर जाएगी तो आप एग्जिट नहीं हो पाएंगे, और यहाँ पर क्या होगा, आपका पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो इन पॉइंट्स को क्या करना है, आपको ध्यान रखना है, और इस बेसिस पे आपको हैमर तैयार होगा। अब बात करते हैं एग्जाम्पल की, क्योंकि यहाँ पर चार्ट देखने बहुत जरूरी है, क्या हैमर बनता है, क्या इस बेसिस पे एंट्री ली जाती है, क्या इस बेसिस पे एग्जिट किया जाता है। तो यहाँ पर हम करेंगे अब बात हैमर की। तो हैमर, देखिए ये क्या बना, हैमर। अब एक चीज और मैं यहाँ पर भूल गया ऐड करना, क्या ऐड करना था यहाँ पर, ऐड ये करना था कि जब भी हैमर बने, ओके, हैमर कहाँ बनना चाहिए, रेजिस्टेंस पे बनना, सॉरी सपोर्ट पे बनना चाहिए, और सपोर्ट पे हैमर बनेगा तभी हमें लेना है, ओके। और सपोर्ट पे अगर हैमर नहीं बन रहा, बीच में कहीं बन रहा है, तो हमें उसे छोड़ देना है। तो सपोर्ट पे हैमर बनना बहुत जरूरी है। सपोर्ट पे अगर हैमर बनता है, हम क्या करते हैं, उस चीज में एंट्री लेते हैं। अब क्या बना, यहाँ पर देखिए ऊपर गई मार्केट और यहाँ पर नीचे एक दिन रहा, दो दिन रहा, तो यहाँ पर क्या बना दिया इसने, एक सपोर्ट बना दिया। और जैसे ही सपोर्ट में क्या बनाया, हैमर, ओके, कोई भी कलर है, रेड कलर है यहाँ पर, और जैसे ही इसका हाइट तोड़ा, किस दिन तोड़ा, इस दिन तोड़ा, आपने क्या करी, एंट्री ली। अगले दिन क्या हुई, लाल कैंडल बनी, बट हमने स्टॉप लॉस लगा रखा था यहाँ पर, तो चीजें यहाँ से क्या हुई, ऊपर गई, ठीक है। तो आपका क्या बन गया, पैसा। तो इसी तरीके से यहाँ पर देखिए ये, फिर ये, तो इस बेसिस पे क्या बना, सपोर्ट, ओके। सपोर्ट पे क्या बन गया, हैमर, हैमर पे हाई टूटा, एंट्री ली, स्टॉप लॉस नीचे, क्या बन गया, पैसा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या बना, यहाँ पर भी एक हैमर बना है, यहाँ पर, हाँ देखिए यहाँ पर नीचे बना होगा, देखिए ये क्या है, हैमर, छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, बट हमें ध्यान रखना है। थोड़ी सी अगर ऊपर की तरफ और शेडो निकली हो, थोड़ी सी मामूली सी, तो आपको यहाँ पर फिक्र नहीं करनी, हैमर ही कंसीडर करिएगा। हाई तोड़ा, एंट्री ली, पैसा, स्टॉप लॉस नीचे, ओके। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए हैमर, इसका हाई, और कभी-कभी मैंने क्या बताया था कि हो सकता है कि नीचे आए चीजें, देखिए यहाँ पर एंट्री ली, ओके, और यहाँ पर थोड़ा बहुत ही भागा, ज्यादा नहीं भागा, बट क्या हुआ, कुछ दिनों बाद कैंडल नीचे आई। तो जब मैंने आपको बताया था एक तो लो पे रखना है या फिर थोड़ा सा और नीचे रखना है, आपने थोड़ा सा और नीचे रखा, आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और चीजें कहीं ऊपर। तो इस तरीके से क्या करते हैं, हैमर। तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर ये इसने बेस बनाया, क्या चालू था, डाउन ट्रेंड, यहाँ पर आप देखिए डाउन ट्रेंड चालू है, ओके। और डाउन ट्रेंड चालू होने के बाद क्या बनाया, एक हैमर बनाया। हैमर बनाने के बाद जैसे ही इसका क्या टूटा, हाई टूटा, हमने क्या कर ली, एंट्री। एंट्री करने के बाद अगर आज तक भी आपने शेयर रख रखा है, ओके, तो आपके कितने परसेंट के रिटर्न बन गए, आपके बन गए अच्छे खासे रिटर्न। तो जब हम बात कर रहे हैं कि इस तरीके से यहाँ पर पैसे बनते हुए नजर आते हैं, तीस परसेंट के रिटर्न अभी भी है, और कब से, मई से, तो पाँच छः महीने में आपके अगर तीस परसेंट के रिटर्न बन गए और हर बार रिटर्न बन रहे हैं, तो आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत ही नहीं है। और देखिए यहाँ पर हैमर बन रहा है, बहुत बार बनता है, मैनी टाइम्स बनता है, बार बार बनता है, हर चार्ट में बनता है। यहाँ पर मैं इतने सारे चार्ट आपको दिखा सकता हूँ कि आप जब भी देखोगे तो हर एक चार्ट में हैमर आप देखिए, आपको ये खुद मेहनत करनी है और करके मुझे पिंग करिएगा सर इस डेट को, ओके, इस सन में इस डेट को यहाँ पर हैमर बना, चीजें ऊपर गई। यहाँ पर आपके लिए क्वेरीज है, ओके, आपके लिए क्वेश्चन है, प्रैक्टिस करिएगा। यहाँ पर याद रखिए क्या बनना चाहिए, सपोर्ट पे जो पॉइंट लिखवाए थे पॉइंट को नोट कर लीजिए, ओके, और सपोर्ट करिए, ओके। ऐसी चीजें हर वीक में संडे को लाता रहूंगा, आपको बताता रहूंगा, बट आपसे रिक्वेस्ट है ऐसी चीजें और जल्दी सीखने के लिए और भी अच्छा आपको बनने के लिए ऐसी बहुत सारी कैंडल्स पैटर्न्स होते हैं, बहुत सारे चैनल्स होते हैं, और भी बहुत सारी चीजें होती है सब यहाँ पर। अब मैं एक एक करके वीडियो लाऊँगा तो आपको पता चलेगी, बट बहुत जल्दी सीखना चाहते हैं, क्लास में सीखना चाहते हैं, पर्सनली सीखना चाहते हैं, ऐसे मैनी एग्जाम्पल आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पर research analysis, technical basics to advance, three months complete course, three months practice learning, strategy use, सब कुछ सिखाया जाएगा। One on one fifteen thousand rupees की है। यही सिखाने के लाखों रुपए और हजार रुपए लिए जाते हैं, कुछ नहीं बताया जाता। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों पे क्या करिए, नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए, ओके। और जितना हो सके सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए ताकि इस तरीके की चीजें मिलती रहे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा। और नई चीज सीखी है किसी ने, ये सारी चीजें नहीं बताई आपको, केवल हैमर पता है, हैमर बता दिया, तो यहाँ पर कमेंट जरूर करिएगा कि हाँ सर आपने एक अच्छी चीजें बताई है। सो इससे हमारा मोटिवेशन बनेगा। Thank you so much.